हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका SG Food World में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए schezwan sauce की रेसिपी। schezwan sauce बहुत सारे इंडो चाइनीज़ स्टार्टर में यूज़ होती है, जैसे कि chili potato, momos और बहुत सारी रेसिपीज़ हैं जिसमें schezwan sauce का यूज़ किया जाता है। आप इसे आसानी से घर पे बना सकते हैं और स्टोर कर सकते हैं बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। तो इसे बनाने से पहले अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि आगे आने वाली बाकी सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन भी आपको मिल पाए। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। schezwan sauce बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ dried red chilli 75 ग्राम। ये सूखी लाल मिर्च आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगी। अब ये सॉस ज़्यादा तीखी ना हो जाए, इसके लिए हमें क्या करना है, मैं आपको करके दिखा रही हूँ। एक मिर्च लीजिए और उसको इस तरीके से बीच में से तोड़ लीजिए और उसमें जितने भी सीड्स हैं वो सारे निकाल दीजिए। आधी मिर्चें बिना सीड्स के लीजिए और आधी मिर्चें विद सीड्स के साथ। ये लाल मिर्च बहुत ही तीखी होती है, तो जब भी आप ऐसा करें तो या तो ग्लव्स पहन लें या फिर जब आप मिर्चों का काम कर चुके तो तीन से चार बारी अच्छी तरह हाथ धो लें और अपनी स्किन पे कहीं भी हाथ ना लगाएं। और अब एक पतीला लेंगे और उसमें डालेंगे सारी red chillies और साथ ही डालेंगे पानी जितने में ये red chillies भीग जाएं। और एक स्पून की मदद से इसको अच्छे से हिला लें ताकि सारी red chillies भीग जाएं। 20 से 25 मिनट इसे भिगो कर रख दें। 25 मिनट हो चुके हैं। अब जिस पतीले में मैंने ये red chillies भिगोई थी उस पतीले को गैस पर रखेंगे और उसी पानी के साथ इसे उबलने देंगे ताकि जो red chillies हैं वो सॉफ्ट हो जाएं और पेस्ट बनाने में हमें कोई दिक्कत ना आए। मिर्चों को उबलने और सॉफ्ट होने में 7 से 10 मिनट लगेंगे। इसको स्पून की मदद से बीच-बीच में दबाते रहेंगे ताकि ये अच्छे से भीगी भी रहे और साथ के साथ अच्छे से बॉईल भी हो जाए। अब ये अच्छे से बॉईल हो रही हैं। अब फ्लेम को लो कर देंगे और 5 मिनट के लिए इसे और उबलने देंगे कि ये अच्छे से बॉईल हो गई हैं। अब गैस बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। अब ये थोड़ी ठंडी हो गई हैं और रूम टेम्परेचर पे आ गई हैं। तो अब ये red chillies को मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी मिक्सी जार में।
और बहुत थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। अब मिक्सी जार में इसे ब्लेंड करेंगे। red chillies की पेस्ट बना लेंगे। ध्यान रखें इसे ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी पेस्ट बनी है। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऐड करेंगे चार टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। इसे हमें बिना किसी प्रिजर्वेटिव के ज़्यादा टाइम तक स्टोर करना है तो इसमें ज़्यादा ऑयल लगेगा। तेल को हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए गर्म होने देंगे। जब ये ऑयल हल्का गर्म हो जाए तो फ्लेम लो कर देंगे और ऐड करेंगे एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ लहसुन। आप ध्यान रखें कि लहसुन को चॉप करना है बहुत बारीक, पर इसकी पेस्ट नहीं बनानी है। और ऐड करेंगे दो टेबलस्पून के करीब ginger, यानी कि adrak, उसे भी हमें फ़ाइन चॉप करना है। और अच्छे से अब इसको ऑयल में पकाएंगे एक दो मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पर इसको पकाएं जब तक कि ginger और garlic का कच्चापन नहीं चला जाता। स्टर करें अच्छे से, पर ध्यान रखिए इसको ओवर कुक नहीं करना है। तीन मिनट पकाने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी red chilli paste जो मैंने तैयार की थी। पेस्ट को मैं स्पून की मदद से डाल रही हूँ। अगर ये सॉस बनाते वक्त ये पेस्ट आपके हाथ पे किसी वजह से लग जाती है तो हाथ उसी दौरान धो लें, क्योंकि बहुत ही तीखी होती है पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें डलने वाले बाकी इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। इसमें डलेगा एक चौथाई टीस्पून soya sauce, एक चौथाई टीस्पून नमक और इस पेस्ट के तीखेपन को कम करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा टीस्पून चीनी का, डेढ़ tbsp vinegar और डेढ़ ही tbsp tomato sauce का। जो घर में tomato sauce यूज़ करते हैं रेगुलर वाली, वही tomato sauce लेनी है। अब हम इसमें एक एक करके इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ यहाँ पे tomato sauce.
अब डालेंगे चीनी, नमक भी ऐड कर देंगे और साथ ही डालेंगे soya sauce. अब डालेंगे vinegar. सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसको पकने देंगे। बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर आ गया है इस सॉस में। अगर आपको इस सॉस की कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली चाहिए तो आप इसमें पानी मिला सकते हैं। तीन से चार मिनट के बाद आप देखेंगे हल्का सा ऑयल निकला आया साइड में, तो मतलब ये पेस्ट रेडी है। आप फ्लेम बंद कर दीजिए, इसे ठंडा होने देंगे और जब ये ठंडी हो जाए तो इसे किसी भी ग्लास कंटेनर में, एयरटाइट कंटेनर में आप इसको स्टोर करके आराम से रख सकते हैं बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। बहुत ही इजी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और शेयर कीजिएगा मेरे साथ अपने सजेशंस एंड कमेंट्स। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलेंगे ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।